Morena का, जहाँ पुलिस आरक्षक के साथ मारपीट हुई है। जुआरियों पर कार्रवाई करने के लिए आरक्षक पहुँचे थे, जिसके साथ मारपीट हुई। मारपीट का video भी वायरल हो रहा है। बताया जा रहा है कि आरक्षक को घर में कैद करके मारपीट की गई। जुआरियों ने इस पूरी वारदात को अंजाम दिया है। छह लोगों के खिलाफ मामला भी दर्ज कर लिया गया। पोरसा थाने के कुकथरी गाँव की यह घटना है। तो ये video सामने आया है जिसमें पुलिस आरक्षक के साथ जुआरियों ने मारपीट की है। इन बदमाशों पर कार्रवाई करने के लिए आरक्षक पहुँचे थे, जिनके साथ मारपीट हुई। इसका video भी अब वायरल हो रहा है, जिसके आधार पर पुलिस बदमाशों की तलाश में है। बता दें, छह लोगों के खिलाफ मामला भी दर्ज कर लिया गया है। पोरसा थाने के एक गाँव की यह घटना है। बताया जा रहा है कि मारपीट करने वाले ने आरक्षक को घर में बंद करके पीटा है और घटना के बाद सभी बदमाश फरार हो गए। आरक्षक की शिकायत पर छह लोगों के खिलाफ मामला दर्ज हुआ। पुलिस अब आरोपियों की तलाश में जुटी हुई है। चलिए इस खबर पर अधिक जानकारी ले लेते हैं। संवाददाता उमेश फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। उमेश, क्या है पूरा मामला?
बिल्कुल, देखिए स्वांगी, मैं आपको बता दूँ, ये पोरसा थाना क्षेत्र के कुकतरी गाँव की ये पूरा घटनाक्रम है, जहाँ जुआ पकड़ने पुलिस गई थी। तभी एक आरक्षक है वो सादा ड्रेस में एक घर में घुस गया और आरोपियों को पकड़ने के लिए गया था। तभी आरोपियों ने जमकर पुलिस वाले की पिटाई कर दी है। इसका एक video है वो भी social Media पर जमकर वायरल हो रहा है। फिलहाल जो मारपीट आरक्षक के साथ जो मारपीट हुई है उस घटना को लेकर छह आरोपियों के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है, लेकिन अभी आरोपी पुलिस की गिरफ्त से बाहर हैं। लेकिन स्वांगी जिस
चलिए धन्यवाद उमेश जी।
जुआ का।
जी धन्यवाद उमेश तमाम जानकारी के लिए। तो पोरसा थाने के कुकथरी गाँव की घटना है और जैसा कि उमेश ने बताया है, छह लोगों के खिलाफ मामला दर्ज हो चुका है, लेकिन अब तक ये बदमाश पुलिस की गिरफ्त से बाहर हैं। बताया जा रहा है कि आरक्षक इनके घर पहुँचे थे दबिश देने के लिए और वहाँ मौजूद छह बदमाशों ने आरक्षक के साथ मारपीट की और इसका video भी ये सामने आया है।